Hello student, welcome back to our YouTube channel. आज की क्लास में हम top 200 arithmetic क्वेश्चन का पार्ट फोर करेंगे। हमने ये सीरीज़ कंटिन्यू की थी जिसमें हम daily 10 top arithmetic question discuss करते थे और ये हम 200 क्वेश्चन पार्ट वाइज डिस्कस करेंगे। तो आज का पार्ट फोर्थ का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। X Y Z can do a work in 15 days, 8 days, 24 days respectively. They start working together and work for 3 days. फिर पी की एफिशिएंसी दी है three by four efficiency of X, complete the rest of work, find the number of days for which P worked. इस टाइप के क्वेश्चन हमने पहले भी किए हैं टाइम एंड वर्क में। किस तरह करते थे? सबसे पहले आपको कोई भी जो डेज दिख रहे हैं हम टोटल वर्क मानेंगे। टोटल वर्क एक ऐसा नंबर अज्यूम करेंगे जो इन तीनों से ईजिली डिविजिबल हो। ईजिली डिविजिबल मीन्स एलसीएम। आप एलसीएम लोगे पंद्रह, आठ और चौबीस का, और एलसीएम लेने का इजी मेथड यही है, जो सबसे बड़ा नंबर है तीनों में से उसी का टेबल को चेक कीजिए। 24 के टेबल में 8 तो जा रहा है, 24 फिर 48, 72, आप इसी हिसाब से चेक चेक करोगे 120। 120 आप ऐसा एक नंबर है जिससे तीनों इजीली डिविजिबल है, मीन्स इसका एलसीएम। इसको कोशिश किया कर लो ओरली लेने की। 120 एलसीएम आ जाएगा, टोटल वर्क आ जाएगा 120 यूनिट। बाकी फिर हम क्या करेंगे, एफिशिएंसी निकालेंगे। एफिशिएंसी क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम। 120 टोटल वर्क ले लिया, तीन वेरिएबल है स्टार्टिंग में एक्स वाई जेड, तीनों की एफिशिएंसी निकाल लो। एफिशिएंसी मीन्स एक दिन में कितना काम कर रहे हैं। अब देखो एक्स 15 दिन में पूरा काम खत्म कर रहा है, तो इसकी एफिशिएंसी निकालनी हो तो 120 डिवाइड बाई 15, इसकी 8 आ जाएगी। वैसे ही आप सेकंड वाई की निकालोगे 15 आ जाएगी, जेड की 120 डिवाइड बाई 24 5 यूनिट। तो ये चीज़ क्या आ गई आपकी एफिशिएंसी, वो एक दिन में इतना काम कर रहे हैं। अब सबसे पहले क्या गिवन है, they started work together and work for 3 days. Efficiency एक दिन में ये 8 यूनिट कर रहा है, 15 कर रहा है और 5 कर रहा है, तो टोटल आप देखोगे इनका टोटल कितना आ जाएगा, 8 प्लस 15 प्लस 5, तो टोटल ये कितना है 28 यूनिट। 28 यूनिट तो किसमें एक दिन में कर रहे हैं, पर डे। एफिशिएंसी क्या होती है पर डे, कौन, एक्स वाई जेड। बट इन्होंने कितने दिन काम किए, 3 डेज। तो 3 डेज में कितना काम कर देंगे, 3 डेज में एक दिन में 28 करने तो 3 दिन में कितना कर देंगे, 3 इंटू ट्वेंटी एट कर दोगे आप, 84 यूनिट। 84 यूनिट आपका वर्क कंप्लीट है। अब देखोगे रिमेनिंग कितना रह गया, रिमेनिंग टोटल कितना है, 120 करना था, 84 हो गया, तो माइनस करके देख लो, तो माइनस जब आप करोगे 36 यूनिट आ जाएगा। अब इस 36 यूनिट को कौन करेगा, एक वेरिएबल है पी, बट पी के बारे में क्या बोला है, उसकी एफिशिएंसी थ्री बाई फोर्थ है एफिशिएंसी ऑफ एक्स की। जो आप एफिशिएंसी ऑफ पी लोगे 75%, three by four of X, X की एफिशिएंसी कितनी है, हमने क्वेश्चन स्टार्टिंग में निकाली है 8 यूनिट। तो इसको सॉल्व करोगे तो पी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, 6 यूनिट। तो वो 6 यूनिट कर रहा है एक दिन में। अब काम कितना करना है, 36 दिन, 36 यूनिट, तो डेज कितने लगेंगे, एफिशिएंसी वर्क अपॉन टाइम है, तो टाइम क्या होता है, वर्क अपॉन एफिशिएंसी।
तो 36 यूनिट डिवाइड बाई 6, तो इसको कितने डेज लगेंगे? 6 डेज। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जिनकी टाइम एंड वर्क में होल्ड अच्छी है तो उन्हें पता है कि इस तरह बहुत ईजिली कर सकते हो आप इस क्वेश्चन को। सेकंड क्वेश्चन देखिए, प्रॉफिट एंड लॉस का है, एलिगेशन से भी हो जाता है। पहले आप क्वेश्चन को खुद करके देखिए, वीडियो को पहले पॉज कर लिए कि पॉज कर लेना, फिर उसके बाद आप खुद सॉल्व करो, फिर वीडियो प्ले किया करो। अब इस क्वेश्चन को देखो, a shopkeeper sold 250 pen, sum of pen he sold at 30% loss and remaining pen he sold at 20% profit. Overall उसको दे रहे हैं लॉस हो रहा है 10% का। How many pen did he sold at loss of 30%? बिल्कुल पहले मैं बेसिक से करा देता हूँ, बेसिक से भी देख लो, शॉर्टकट एलिगेशन से भी देख लेना। सबसे पहले आपको बता रहे हैं, देखो 250 पेन है, 250 पेन थोड़े से लॉस में है, थोड़े पेन सोल करते सेल करते बारी लॉस हुआ और बाकियों में प्रॉफिट हुआ। लॉस वाला और ओवरऑल इसको क्या हो रहा है, ओवरऑल उसे ओवरऑल भी लॉस हो रहा है 10% का। अब क्वेश्चन आप देख रहे होगे पहले केस में 30% का लॉस है, प्रॉफिट कितने का है, लॉस है 20% का प्रॉफिट है, और ओवरऑल उसे आप देखोगे ओवरऑल भी क्या हो रहा है, उसे लॉस हो रहा है कितने का, 10% का। पहले क्वेश्चन को समझा करोगे गिवन क्या है। ये सिनेरियो है, अब आपको बताना है कि कितने पेन उसने लॉस पे किए। टोटल 250 पेन थे। वेरिएबल ए और बी लगाना वैसे लगा लो, या एक्स मानना वैसे मान लो। एक वेरिएबल में करना तो मान लेते हैं लॉस में कितने थे, एक्स पेन थे। एक्स पेन लॉस में थे तो प्रॉफिट में कितने होंगे, टोटल तो कितने थे 250, तो 250 माइनस एक्स आ जाएंगे। एक्स की वैल्यू कुछ भी हो सकती है जो ऑप्शन गिवन है, 150 होगी तो नेचुरली बात दूसरा 100 हो जाएगा, ये 130 होगी, कुछ भी होगी। तो आपने देखो एक्स पेन लॉस में माने तो प्रॉफिट में कितने होंगे, 250 माइनस एक्स पेन, और टोटल कितने हैं, टोटल ओवरऑल तो कितने हैं 250 पेन ही है। इनको आप ऐड भी करके देखोगे, पेन पेन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको समझा रहा हूँ कि मैंने ये वो वेरिएबल माने हैं कि एक्स पेन मैंने मान लिया लॉस पे है तो प्रॉफिट पे 250 माइनस एक्स होंगे, इसको टोटल करोगे तो 250 ही आएगा। अब इस इक्वेशन बना के देख लो, परसेंटेज का कंसेप्ट सबको पता है, लॉस पे जा रहा है 30% कोई चीज़ आप लॉस पे बेच रहे हो तो मतलब कितनी, आप 70% पे बेच रहे हो, इसका मतलब ये होता है तो 70% ऑफ एक्स पेन। अगला कितना है, 20% प्रॉफिट। प्रॉफिट देखो परसेंटेज में क्या रहता है कि 100 में ऐड होता है, 20% प्रॉफिट मतलब आपने कितने पे बेचा है उसको, 120 पे, 250 माइनस एक्स। और ओवरऑल, ओवरऑल देखो, ओवरऑल उसमें 10% का लॉस था, मतलब 90% पे चीज गई थी, 90% ऑफ 250। देखो आप इस इक्वेशन को अभी सॉल्व करोगे, अब इजीली आपके पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी। बस मैंने आपको इक्वेशन बताना थी, और जिन स्टूडेंट की एलिगेशन पे कमांड अच्छी है वो एलिगेशन से भी देख लो। अब सबसे पहले देखो इसको सॉल्व करना है। अब परसेंटेज देखो हर जगह ही परसेंटेज है, जरूरी नहीं लिखना, परसेंटेज तो काट ही दो।
जीरो जीरो भी काट ही दो, थोड़ा काम कम हो जाएगा, एक जीरो इधर से काट दो। चलो अब देख लो कितना रह गया, इधर सिंपली रह गया, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई होता है सेवन एक्स, ये कितना रह गया twelve into two fifty, two fifty से मल्टीप्लाई करो इसे, टू फिफ्टी, पच्चीस को पहले बारह से कर दो तीन सौ और एक जीरो लगा दो three hundred, minus twelve x, off simply cut जाएगा, ट्वेंटी फाइव को नाइन से करोगे टू ट्वेंटी फाइव और एक जीरो लगा दोगे आप। बस ये सॉल्व करना है आपने। अब आप ये चीज़ नोटिस करो, इधर देखो ये माइनस फाइव एक्स आएगा, मैं इसको माइनस फाइव एक्स आया, इधर जाके प्लस हो गया फाइव एक्स, और ये इसको मैं इधर ले जाऊंगा, टू टू फाइव जीरो को थ्री थाउजेंड माइनस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा सेवन फिफ्टी। तो वैसे ही आप एक्स की वैल्यू डिवाइड करोगे इसको तो वन फिफ्टी आ जाएगा। आपकी देखो कमांड अच्छी है, बेसिक पे भी कमांड अच्छी है, तो अब सीधा बस ये इक्वेशन लिखनी थी आपने। ये तो मैं आपको स्टार्टिंग में फिर समझा रहा था कि ये सिनेरियो चला है कि ये लॉस पे जा रहा है, ये प्रॉफिट पे, बट आप इस इक्वेशन को भी लिखो तब भी आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, वन फिफ्टी आंसर आ जाएगा। इसको नोट कर लो, फिर मैं एलिगेशन का बता देता हूँ आपको। एलिगेशन देखो सिंपली क्या रहती है, कोई भी डाटा जब आपको परसेंटेज में दिया हो या पर यूनिट वैल्यू दी हो तो आप उसमें एलिगेशन लगा सकते हैं। अब सबसे पहले देखो क्या था, एक जगह आपके पास तीस परसेंट लॉस, तो आप इसको लिख सकते हो, इसमें आपको कंसीडर करना पड़ेगा जो चीज़ लॉस पे तो आप इसको डिनोट करो माइनस से। अभी अगले सिंबल लिख लो, मतलब मान लो कि ये लॉस, ये एक क्वांटिटी आपकी लॉस वाली ये है और ये आपकी गेन वाली है, तो ये माइनस तीस परसेंट है और अगले में कितना है बीस परसेंट का प्रॉफिट, तो प्रॉफिट है तो कितना आ जाएगा प्लस ट्वेंटी परसेंट। ओवरऑल क्या आ रहा है, ओवरऑल ओवरऑल उससे लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो कितना टेन परसेंट का। देखो जब भी एलिगेशन लगाते हैं तो सिंपली हमें क्या करना पड़ता है, बड़े से छोटा, और इसकी वैल्यू इस तरह लिखनी पड़ती है। अब माइनस थर्टी और माइनस टेन, इसमें कौन सी चीज़ वैल्यू बड़ी है, माइनस टेन बड़ा है, तो माइनस टेन माइनस थर्टी करोगे, माइनस टेन से माइनस थर्टी को सब्ट्रैक्ट करोगे, तो आप इसको सॉल्व करोगे तो आप देखोगे कितना आ जाएगा बीस। परसेंटेज वगैरह देखो वही रहेगा, सिंबल बाद में कट जाएगा, परसेंटेज लिखने की जरूरत नहीं होती। इधर बीस आ जाएगी वैल्यू। अब इन दोनों में बड़ा कौन है, ये बीस बड़ा है, तो बीस से आप दस को माइनस करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी थर्टी। इधर भी परसेंटेज है, इधर भी परसेंटेज, तो मतलब सिंपली आपके पास कितनी रेशो आ जाएगी थ्री रेशो टू। मतलब जो आपके आर्टिकल सोल्ड होंगे वो कितनी रेशो में होंगे, थ्री रेशो टू। बस इसको थ्री रेशो टू में डिवाइड करना। ओवरऑल कितने पेन थे, टू फिफ्टी पेन थे, हमें कौन सा बताने थे, लॉस वाले, पहले वाले बताने थे ना। तो ये कितने, तीन यूनिट, आपको पता है तीन और दो पाँच की वैल्यू ढाई सौ है, तो एक की वैल्यू कितनी पचास होगी। ये इस तरह भी कर लो, आपको ए की वैल्यू बतानी है तो इसकी रेशो कितनी है, three out of total three plus two five, तो three upon five into two fifty. इसको भी आप सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा वन फिफ्टी।
तो 150 पेन आपके आ जाएंगे लॉस पे और रिमेनिंग 2 यूनिट कितना, ये वैसे आपको पता है 150 और 100 आ जाने थे। देखो करने को बिल्कुल ओरली कर सकते हैं, चीज़ें बिल्कुल एलिमेंट्री हैं। 3 और 2 5 यूनिट की वैल्यू 250 है, तो आपको पता है एक की वैल्यू 50 है। सिंपली कर दो 150 और 100, ये दो वैल्यू आ जाएंगी। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। A two digit number is such that product of digit is 14. When we calculate 266 2 by 3% of the number, then the digits of number gets reversed. What is the number? Best approach यही है कि ऑप्शन से करो। सबसे पहले आप ऐसा देख लीजिए, प्रोडक्ट ऑफ डिजिट इज 14। ऐसे कौन सा नंबर है जिसके प्रोडक्ट ऑफ डिजिट 14 है? 27 में आ सकते हैं। 8 इंटू फोर करोगे 32, ये तो है ही नहीं। 3 इंटू पाँच पंद्रह, ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। 7 into two fourteen, none of this. तो इसका आंसर देखो यही हो सकता है, 27 हो सकता है या 72 हो सकता है, इसलिए प्रोडक्ट ऑफ डिजिट 14 आ रहा है। सेकंड कंडीशन चेक कर लो, when we calculate 266 2 by 3% of the number. सबसे पहले फ्रैक्शन निकाल लो कितना है। देखो कैलकुलेशन आपकी स्ट्रांग है तो आप इसको फ्रैक्शन देख सकते हो। 266 को 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 7 98 और 2 800। ये फ्रैक्शन कितना आ जाएगा 800 बाई 3। अभी मैंने मिक्स फ्रैक्शन खोला है, आगे क्या परसेंट, तो ये कितना आ गया 8 बाई 3। क्रॉस चेक कर लो, पहले ऑप्शन ए चेक कर लो। 27 का when we calculate 26 2 by 3%, मतलब जब आप इसका 8 बाई 3 निकालोगे, जब आप इसका 8 बाई 3 करके देखो कितना आ रहा है, 72, बिल्कुल सही बात है। Then the number gets reverse, तो देखो पहले नंबर 27 था, अब इसका रिवर्स कितना आ गया 72, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर 1 इसका आंसर आ जाएगा। जो ऑप्शन नंबर डी था उसका देखो 72 का जब आप ये करोगे 8 बाई 3 करोगे तो कुछ और आएगा, ये तो नंबर कुछ और आ गया। 24 को 8 से करोगे फिर मतलब तब भी ये सही, मतलब रिवर्स तो नहीं आएगा, तो इसका आंसर फिर ऑप्शन नंबर डी नहीं होगा, इसका आंसर फिर कौन सा होगा ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह ऑप्शन से करोगे तो ठीक है, नहीं तो नंबर की फॉर्म में लिखना थोड़ा बेसिक से भी हो जाएगा, बट वो थोड़ा लेंथ ही रहेगा। आपने कोशिश करनी है कि आपको शॉर्ट और जल्दी करना है क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, इजीली कर सकते हो। Area of rectangle is 88 centimetre less than area of square. Length and breadth rectangle की दी है 20% more, 35% less respectively. Find, find the area of square. Area of square बताना है आपको। सबसे पहले देख लो साइड ऑफ स्क्वायर मान लो, एक्स मान लो। सबसे पहले क्या दिया है, लेंथ कितनी 20% मोर है। एक्स करना एक्स कर लो, 100 मानना 100 मान लो, आपकी अपनी चॉइस रहती है। स्क्वायर मैंने ये मान लिया, साइड सारी स्क्वायर के बराबर है। लेंथ कितनी है 20% मोर है, तो 20% मोर है तो मतलब कितने हो गए वो 120%, 120% पॉइंट्स में कितना आ जाता है 1.2x।
इस तरह भी कर सकते हैं, ये 35% लेस है, 35% लेस तो वो कितना हो गया 65%, 65%। देखो जब मैं 65% बोल रहा था नेक्स्ट स्टेप में क्या 65 अपॉन 100 होगा तो वो कितना हो जाएगा 0.65। इस तरह लिख लो, फ्रैक्शन में नहीं लिखना तो सिंपली इस तरह लिख लो 0.65 x। Area of rectangle is 88 centimetre square less than area of square. Area of rectangle less है तो मतलब स्क्वायर का एरिया ज्यादा है, एरिया ऑफ स्क्वायर कितना हो जाएगा side square x square minus area of rectangle length into breadth. ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे 1.2x into 0.65x, ये कितना है 88। अब सिंपली इसमें देखोगे आपको साइड ऑफ स्क्वायर बताना था और इजीली आपके लिए काम इजी क्या होगा कि आप जब आप इसमें एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो इधर 1 रह जाएगा, इधर देख लो कितना आता है 1.265, 65 को 12 से कर लो मल्टीप्लाई, 65 10 जा 650 और इसमें आप 650 प्लस कितना कर दोगे 130, 780 आ जाएगा। पॉइंट इसके बाद खिसकाना है, 0.78 आ गया। सिंपली इससे माइनस करो, थोड़ी सी कैलकुलेशन है बस, कैलकुलेशन आपकी स्ट्रॉन्ग है तो इसको कर लोगे। इसको 1 से 0.78 माइनस करोगे 0.22 88, तो एक्स स्क्वायर कितना आ जाएगा 88 डिवाइड बाई 0.22, इसको करो 4 और ऊपर चल जाएँगे 400। सिंपली इसका आंसर आ गया 400 centimetre square, option number B. इसलिए आपको क्या पूछा था, साइड ऑफ स्क्वायर पूछी थी ना, नहीं साइड ऑफ स्क्वायर नहीं, area of square, area of square पूछा था। तो हमने सिंपली क्या किया, एरिया ऑफ स्क्वायर हमने डायरेक्टली फॉर्मूला लगा लिया, इसका एरिया का फॉर्मूला हमें पता है, सिंपली क्या होता है एक्स स्क्वायर। ये भी इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो, the ratio of speed of boat in still water to speed of stream is eight ratio three. The boat travel 330 kilometre downstream in 6 hour, how much more time the boat will take to travel the same distance upstream. देखो आपको इसको रेशो मेथड से करना, रेशो से करना, वैसे कर लो, बेसिक से भी करोगे कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। कंसेप्ट पता होने चाहिए। स्पीड ऑफ बोट एक्स मानते हैं, स्पीड ऑफ स्ट्रीम या वाटर हम वाई मानते हैं। एट रेशो थ्री दिया है। पहली बात ऐसी बात नहीं है 8 और 3 होगा, कुछ ना कुछ मल्टीपल होगा इस तरह। The boat takes 330 kilometre downstream in 6 hour. इधर से स्पीड निकाल लोगे, डाउनस्ट्रीम स्पीड आपने निकालनी है। स्पीड, स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। 330 किलोमीटर चल रहा है कितनी देर में, 6 आवर में। तो इसको आप डिवाइड करके देखोगे, 6 से डिवाइड करो इसे, देखो कितना आता है, सिक्स फाइव और फिफ्टी फाइव, तो ये कितना आ गया फिफ्टी फाइव किलोमीटर। पर डाउन स्ट्रीम स्पीड सिंपली क्या होती है आपकी, x plus y, x plus y कितना है आपका फिफ्टी फाइव किलोमीटर। तो इधर से आप देखो ये वाली वैल्यू पुट करोगे, x और y की आठ है और थ्री है, तो सिंपली आप a निकाल लोगे। आपको पता लग गया कि ग्यारह की वैल्यू कितनी है फिफ्टी फाइव, तो एक की वैल्यू कितनी है पाँच, पाँच किलोमीटर पर आवर। पहले मैं बेसिक से ही बता रहा हूँ, बाकी शॉर्ट अप्रोच भी बता दूंगा, रेशो से भी। अब इधर पुट कर दोगे तो ये x की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टी किलोमीटर पर आवर, और थ्री ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी फिफ्टीन। अब इससे आगे देखो क्या बोल रहा है question, how much more, how much more time the boat will take to travel the same distance. How much more, ये सिंपली आपको मोर तो नहीं, इसमें सिंपली यही आएगा how much time boat will take. More में भी बता देना तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, जो छः आवर से ज़्यादा आना था, बट इसमें मेरे को ऑप्शन लग नहीं रहे, इसलिए सारे उसमें तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। फिर तेरह कुछ होना चाहिए थे, तेरह मीन्स इसे डबल होना चाहिए था, बारह सौ के आसपास होना चाहिए था। तो इसमें सिंपल क्वेश्चन रहेगा, how much time the boat will take to travel the same distance upstream. Same distance, x की वैल्यू कितनी आ गई फोर्टी, वाई की वैल्यू फिफ्टीन, अपस्ट्रीम स्पीड कितनी आ जाएगी, अपस्ट्रीम स्पीड होती क्या, मैं जो लिख रहा हूँ डाउन स्ट्रीम जब पानी के साथ फ्लो है, अपस्ट्रीम अगेंस्ट, तो x माइनस वाई, तो फोर्टी माइनस फिफ्टीन करोगे कितनी आ जाएगी पच्चीस kilometre per hour upstream speed. Time बताना है कितना टाइम लगेगा, टाइम कितना आ जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस तो कितना आपका थ्री थर्टी, स्पीड हमने कितनी निकाली पच्चीस, बस इसको पच्चीस से डिवाइड कर लो। अभी देखो टाइम हमारा आवर्स में है, पर क्वेश्चन में क्या मिनट्स में पूछा है, तो मिनट्स में पूछा है तो इसको क्या है सिंपली पहले इसको देख लो, थोड़ा सा काटना काट लो, पाँच से काट लो इसको, फाइव सिक्स, फाइव से सिक्स आ गया और सिक्सटी सिक्स, तो सिक्सटी सिक्स बाई फाइव आवर आया। इसको मिनट्स में करना है तो आपको इंटू सिक्सटी कर दो, तो सिक्सटी सिक्स बाई फाइव को सिक्सटी से कर दो, मिनट्स में आंसर आ जाएगा। सेवेंटी टू ट्वेल्व सिक्स या सेवेंटी टू, सेवन नाइन्टी टू, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा option number C seven ninety two minutes. देखो इतने स्टेप्स वैसे आप ओरली भी कर सकते थे, आठ और तीन ग्यारह की वैल्यू आपको फिफ्टी फाइव थी, एक की वैल्यू निकाल ली थी, तो इस तरह भी कर लिया। बाकी रेशो मेथड देखो, नोट कर लो पहले से, रब कर रहा हूँ मैं से। रेशो मेथड, रेशो मेथड देखो इसमें जनरली क्या रहता है, जब आपका डिस्टेंस सेम हो, डिस्टेंस सेम मतलब जो एक बार आप जा रहे हो ए से बी जा रहे हो, नेचुरली बात है, एक बार आपको डाउन स्ट्रीम मिल रहा है तो आती बार तो अपस्ट्रीम ही मिलेगा, तो इसमें डिस्टेंस तो सेम है, आप ए से बी जा रहे हो, कंसेप्ट वही है, speed is equal to distance upon time. जब डी कांस्टेंट हो, डिस्टेंस कांस्टेंट हो, तो स्पीड आ जाती है इनवर्सली प्रोपोर्शन टू टाइम। अब देखो आप क्या है कंसेप्ट लगा सकते थे, डाउनस्ट्रीम स्पीड और अपस्ट्रीम स्पीड।
स्पीड की रेशो बता रहा हूँ। डाउनस्ट्रीम स्पीड सिंपली क्या होती है, एक्स प्लस वाई, तो ये कितना है एट और थ्री, तो कितना आ जाना था ग्यारह यूनिट। अपस्ट्रीम कितना आ जाना था eight minus three five unit. तो आपके पास अभी रेशो है, स्पीड की रेशो है इलेवन रेशो फाइव, जो टाइम की रेशो आएगी, जो डाउनस्ट्रीम में टाइम लगेगा और जो अपस्ट्रीम में टाइम लगेगा, उनकी रेशो क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। रिवर्स मीन्स फाइव रेशो इलेवन। और ये देखो बेसिक से कंसेप्ट है, डाउनस्ट्रीम की स्पीड ज़्यादा ही होती है और टाइम उसमें कम लगता है, इसलिए पानी के साथ आप फ्लो कर रहे हो तो नेचुरली बात है स्पीड तो ज़्यादा ही आएगी, स्पीड ज़्यादा आ रही तो टाइम कम आएगा। अब आपके पास रेशो कितनी आ गई, फाइव रेशो इलेवन, बट आपको देखो क्या चीज़ गिवन है, सिक्स आवर। डाउनस्ट्रीम में आपको टाइम कितना दिया था, सिक्स आवर, ये चीज़ आपको सिक्स आवर दी थी, अपस्ट्रीम में पूछ रहे थे कितना लगेगा, तो ये वाला एक्स, एक्स से कुछ भी टी टाइम मान लो, तो इस तरह भी क्रॉस करते हैं आप, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तब भी आपके पास देखो सेम चीज़ आ रही है। इसको मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी सिक्स और फाइव टी, मैंने एक स्टेप ओनली कर दिया, five T equal to sixty six, तो टी कितना आ गया, वही चीज़ जो हमने पहले की थी, आवर्स में आया, मिनट्स में करने में इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना था, सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दे तो फिर वो लास्ट में वही सेवन नाइन्टी टू आ जाना था। इससे क्या है देखो एक ही कंसेप्ट से हो जाता है, बस आपको यही कंसेप्ट लगाया मैंने, डायरेक्ट आंसर आ गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, sixth question, speed distance time का। पहले क्वेश्चन को थोड़ा सा रीड कर लिया करो, समझा करो कि क्या बोल रहे हैं। Richa, Naveen, Shubham travel by their vehicle, average speed Richa और शुभम की दी है ten ratio three thirteen. Naveen cover eight forty kilometre in twelve hour, इधर से नवीन की स्पीड आराम से निकल जाएगी। How much distance will Shubham cover in ninety minutes, ninety minutes means डेढ़ घंटा, one point five hours. If ratio of speed of Richa to Naveen is six ratio seven. अब एक चीज नोटिस करो, आपको स्पीड की रेशो दी है। पहले केस में देखो रिचा और शुभम, रिचा और शुभम की स्पीड की रेशो पहले वाले केस में कितनी है, टेन रेशो थर्टीन, और अगले में देखो रिचा कौन है, रिचा और नवीन, इसमें इनकी रेशो देखो कितनी है, स्पीड की रेशो, इधर भी स्पीड की रेशो आपको गिवन है सिक्स रेशो सेवन। ये चीज आप एनालाइज करो, देखो रिचा इधर भी यूज हो रहा है, इधर भी यूज हो रहा है, दोनों जगह, बट इसमें क्या है, एक जगह इसकी टेन वैल्यू, एक जगह थर्टीन। तो आप इसको बेसिक से कर सकते हो, रिचा का रेशो तो सेम करो, सेम मतलब टेन और सिक्स आपस में कब सेम होंगे, हमें पता है थर्टी में सेम हो जाएंगे, क्यों ना थर्टी बना दें, इसको आप फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और इसको आप थ्री से, तो इससे क्या होगा कि आपके पास रिचा, शुभम और नवीन, इनकी स्पीड की रेशो आ जाएगी। स्पीड की रेशो कितनी रहेगी, ten into three thirty, three into thirteen thirty nine, और नवीन की देख लो इधर से मल्टीप्लाई करके आ जाएगी नवीन की सात को पाँच से पैंतीस। इक्वेशनें सारी सेटिस्फाई है। पहली इक्वेशन देख लो रिचा और शुभम दस रेशो तेरह, जब आप इसको तीन से काटोगे, अगले में आप इसको थर्टी नाइन और सॉरी मैंने गलत कर दिया, ये शुभ, अच्छा सॉरी शुभम था, शुभम की थर्टी नाइन थी और नवीन की आपकी, ये तो वैसे ही रिलेट नहीं हो रहे थे आपस में, रिचा और नवीन था आपको नेक्स्ट, रिचा और नवीन, वो तो सिक्स रेशो सेवन है।
अब क्वेश्चन देखो क्या चीज बोल रहे हैं, नवीन कवर 840 किलोमीटर इन 12 आवर। इधर से हम क्या कर सकते हैं, नवीन की स्पीड निकाल सकते हैं। नवीन की स्पीड कितनी हो जाएगी, स्पीड के डिस्टेंस 840 किलोमीटर कितने टाइम में कवर कर रहा है, 12 आवर्स में। 12 आवर्स में कर रहा है तो आप सिंपली देखो पूरा कट जाएगा ये 7 टी, तो इसकी स्पीड कितनी आ जाएगी, 70 किलोमीटर पर आवर। नवीन की स्पीड कितनी आ गई, 70 किलोमीटर पर आवर। हमारे हिसाब से देखो इधर नवीन की स्पीड कितनी थी, 35, तो क्यों ना यहीं से रिलेट कर दो पूरी इक्वेशन को, रेशो है पूरी रेशो को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, पूरी रेशो को 2 से मल्टीप्लाई कर दो कि आपके पास नेट स्पीड आ जाएगी। इसकी 60 आ जाएगी, इसकी आप 78 आ जाएगी और इसकी कितनी आ जाएगी, 70। ये आपकी नेट स्पीड है, इसलिए ये तो रेशो थी। अब ये आपके पास एक्यूरेट वैल्यू है कि इसकी 60 किलोमीटर पर आवर है, इसकी 78 है और इसकी 70 किलोमीटर पर आवर। तीनों की स्पीड आ गई मेरे पास। अब लास्ट में आपको एक स्टेप रह गया था, हमें लास्ट में पूछा था कितना डिस्टेंस शुभम चलेगा 90 मिनट में। शुभम की स्पीड कितनी है, 78 kilometre per hour. Easy step है, एक ही स्टेप रह गया आपका। डिस्टेंस क्या होता है, distance speed into time. Speed कितनी है शुभम की, 78, टाइम कितना है 90 मिनट। 90 मिनट्स मीन्स 1.5 आवर्स, या 3/2 आवर लिख लो, 90 मिनट है तो इसको सिंपली सॉल्व कर दो, 117, 2 से काटा 39, 39 को 3 से किया 117, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ, 117 किलोमीटर। सेवन्थ क्वेश्चन देखो, इजी क्वेश्चन था ये भी, कैलकुलेशन थोड़ी सी थी, ऐसा भी नहीं कि एक मिनट से ज़्यादा लगे। कोशिश करनी है कि कोई भी arithmetic का क्वेश्चन आपका लेस देन वन, वन मिनट हो रहा है। जब एक मिनट से ज़्यादा ले रहे हो तो मतलब कहीं ना कहीं आपकी अप्रोच गलत है। अब देखो, difference between present age of father and his daughter is 28 year. After 10 year from now the ratio of age of father and daughter will be 10 ratio 3. What is the age of daughter 5 years from now? Question को यहीं से स्टार्ट करते हैं। आफ्टर 10 ईयर फादर और डॉटर की एज कितनी है, देखो 10 रेशो 3 है। क्वेश्चन को हमेशा जहां पे रेशो दिए वहीं से स्टार्ट करो। 10 और 3 तो वैल्यू होगी नहीं, कुछ ना कुछ मल्टीपल होंगे, टेन ए और थ्री ए। बट ये चीज कब है, ये कब है, आफ्टर 10 ईयर, 10 साल बाद, आफ्टर 10 ईयर। तो आपने देखो ये चीज यहीं से एनालाइज करनी है। तो प्रेजेंट में इनकी वैल्यू कितनी होनी थी, 10 साल बाद वो टेन ए का है, तो प्रेजेंट में फादर कितने का होना था, टेन ए माइनस टेन। और जो प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ, और जो डॉटर होनी थी प्रेजेंट में कितनी होनी थी, थ्री ए माइनस टेन। ये चीज़ आपने यहीं से एनालाइज करनी है कि 10 साल बाद उनकी रेशो दस रेशो तीन है। पहले तो एक वेरिएबल लगा दो इधर ten A three A, present में कितनी होगी, ये भी 10 साल कम होगा और ये भी 10 साल। अब हमें क्या चीज़ दी है, डिफरेंस दी है फादर और डॉटर का। फादर और डॉटर का डिफरेंस हमें दिया है 28 ईयर का।
आपको देखो इसको जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये चीज़ें वैसे ही कटेंगी, माइनस माइनस तो वैसे ही कट जाना था। इसको आप जब सब्ट्रैक्ट करो, ये वाली वैल्यू पुट करो दोनों में, तो आपके पास क्या रह जाएगा, सेवन ए। तो सेवन ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी एट ईयर। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, फोर ईयर। अब क्वेश्चन देखो, what is the age of daughter after five year from now. सबसे पहले आप प्रेजेंट में डॉटर की एज कितनी है, इधर ए की वैल्यू फोर पुट करो तो twelve minus ten simply three into A की वैल्यू फोर पुट कर दोगे तो डॉटर प्रेजेंट में कितनी आ जाएगी, टू ईयर की। प्रेजेंट में टू ईयर की, बट हमें क्या पूछा है, आफ्टर फाइव ईयर, पाँच साल बाद। तो पाँच साल बाद वो कितने साल की हो जाएगी, सेवन ईयर। तो इसका ऑप्शन आ जाएगा option number fourth. Easy question है, ज़्यादा टिपिकल नहीं है। नेक्स्ट देखिए simple interest. Simple interest on rupees P at six point two five percent rate of interest for twelve year is equal to simple interest on rupees eighteen thousand at seven percent in eight year. What is the value of P? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, बेसिक आपको पता है, कुछ भी नहीं है फॉर्मूला, सिंपल इंटरेस्ट इक्वेट करना है, फॉर्मूले से इक्वेट कर दो। सिंपल इंटरेस्ट कितना होता है, पी आर टी अपॉन हंड्रेड, इस तरह कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। पहले प्रिंसिपल पी है, रेट कितना है आपको सिक्स पॉइंट टू फाइव, टाइम कितना है ट्वेल्व। अब ये भी देखो अपॉन हंड्रेड है, इधर भी सॉल्व कर लो। अगली जगह कितना है अठारह हजार, अठारह हजार में कितना है रेट इंटरेस्ट सेवन परसेंट और टाइम कितना दिया आपको एट ईयर, और इसकी अपॉन हंड्रेड इधर भी आएगा। बस एक कैलकुलेशन करनी है आपने, एक स्टेप है, इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। ज़्यादा कोई स्टेप नहीं थे इसमें। वैसे दो जीरो यहाँ से काटने, यहाँ से काट लो। अब वैसे ही देख लो कितना आ रहा है, इसको मल्टीप्लाई कर दो, छः सौ पच्चीस को बारह से कर दो, तीन सौ, या सिंपली आप देख लो सिक्स ट्वेंटी फाइव को ट्वेल्व से कर लेना, फिर दो जीरो सिक्सटी, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, और फिर सिक्सटी ट्वेल्व थर्टी, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव। तो आपको पता है इसमें क्या है जनरली, अब वो खिसकेगा, दो पॉइंट खिसकेगा तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवेंटी फाइव आ जाएगी। और वैसे भी कर सकते हैं ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और इसको आपने थ्री आ जाना, सेवेंटी फाइव बिल्कुल सही है। आगे बस इसको देख लो एटीन हंड्रेड और ये कितना है एट इंटू सेवन फिफ्टी सिक्स। आपको प्रिंसिपल की वैल्यू निकालनी, तो प्रिंसिपल क्या है, सिंपली डिवाइड हो जाएगा, eighteen hundred into fifty six divide by seventy five. इसको सॉल्व कर लो, ईजिली आंसर आ जाएगा। पच्चीस से काटना, पच्चीस से काट लो, आपकी अपनी चॉइस है। पच्चीस से मैं डायरेक्ट काट देता हूँ, पच्चीस से पचहत्तर से भी कट जाएगा वैसे तो ये बिल्कुल। सेवेंटी फाइव से काट दो इसको, सेवेंटी फाइव से काटेंगे तो देखो सबसे पहले टू से करोगे वन फिफ्टी, वन फिफ्टी के बाद आप देखोगे थर्टी रह जाएगा, थ्री हंड्रेड, फिर फोर रह जाएगा, सेवेंटी फाइव फोर जा। तो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ जाएगी twenty four fifty six into twenty four, twenty four six जा वन फोर्टी फोर, ट्वेंटी फोर फाइव जा one twenty, one twenty plus fourteen, one thirty four. देख लेना कैलकुलेशन, वैसे यही लग, यही आंसर है। और एक जीरो भी है, एक जीरो देखो कहाँ पे रह गया था हमारा, फिफ्टी सिक्स हमने कितना काटा था? चौबीस, अच्छा ये अठारह हज़ार था, देखो एटीन थाउजेंड था, एक जीरो और थी यहाँ पे, टू फोर्टी था ये। तो सिंपली इसका आंसर कितना आ जाएगा? One three four four zero, option number second. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Two dices are thrown simultaneously, what is the probability that both dice has a perfect square. सबसे पहले दो डाइस हैं, पॉसिबल केस कितने रहेंगे? थर्टी सिक्स। तीन डाइस रोल करते तो पॉसिबल केस कितने रहने थे? देखो हमेशा देखो रेस टू पावर होता है, दो हैं तो सिक्स इंटू टू, तीन होते तो six into six into six, चार डाइस करते तो सिक्स, सिक्स की पावर फोर, इस तरह रहता है। हमें क्या इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, और देख लो वैसे केसेस पता होने चाहिए आपको, मैं एक बार रैंडम सा बता रहा हूँ। वैसे पहला केस जो मैं छत्तीस केस बता रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी क्या होती है? रिक्वायर्ड डिजायर्ड जो हमें चाहिए divide by total, total cases, required case divide by total. अब देखो जो इसके छत्तीस केस होते हैं, जब आप टू डाइस करोगे जनरली आपको टू डाइस का रहेगा, थ्री डाइस के नहीं आएंगे आपको केस। तो जनरली क्या रहता है, पहले में वन वन आएगा, फिर अगले में क्या हो सकता है वन टू, फिर वन थ्री, सिस्टम वाइज चलना है आपने, ऐसे ऐसे करके वन सिक्स तक चलना है। फिर आपने इधर टू से स्टार्ट करना है, two one two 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 three, ऐसे ऐसे करके टू सिक्स। देखो ये प्रोसेस चलता रहेगा, ऐसे थ्री से स्टार्ट होगा, फोर से स्टार्ट होगा, फाइव से स्टार्ट होगा और सिक्स से। तो आप इनके वैसे केस गिनोगे तो हर रो में कितने छः छः केस आ रहे हैं, तो छत्तीस केस ये वाले होते हैं। माइंड में होना चाहिए और लिखने का तरीका बता रहा हूँ, इसलिए कई बार आपके माइंड में डायरेक्ट पता होने चाहिए। अब इस क्वेश्चन का तो देखो, what is the probability that both the dice has a perfect square. Perfect square, perfect square मतलब परफेक्ट स्क्वायर कौन सा आ सकता है? एक आ सकता है और दो का स्क्वायर आ सकता है, तीन का स्क्वायर नौ तो आएगा ही नहीं। सम नहीं बोला, सिंपली इंडिविजुअल बोला है। तो आप देखो एक केस आपके रिक्वायर्ड या फेवरेबल केस कौन से हैं, फेवरेबल केस लिख लो। ऐसा हो सकता है कि एक में वन और वन आए तब भी काउंट होगा, ऐसा हो सकता है कि वन में वन और फोर आ जाए, परफेक्ट स्क्वायर है। और कौन से केस हो सकते हैं कि पहले में फोर आ जाए, अगले में वन और फोर और फोर, ये फेवरेबल केस है। तो कितने फेवरेबल केस हैं? चार केस। प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी? Simply four upon total case कितने? थर्टी सिक्स, जो मैंने आपको बताया थे जिस तरह लिखोगे। तो इनकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? One ratio nine, option number first. Easy question है बिल्कुल। लास्ट क्वेश्चन देखिए मिक्सचर का। आज मिक्सचर का क्वेश्चन भी इजी है, वीडियो को पॉज करके खुद ट्राई करके देखो, हो जाएगा ये वाला क्वेश्चन भी। अब देखो सबसे पहले क्या चीज़ गिवन है, क्वेश्चन को समझना जरूरी है, जरूरी नहीं हर बार एलिगेशन लगानी है आपने, रेशो से भी कर सकते हो। एट फोर्टी के जी मिक्सचर, राइस और पल्स की रेशो दी है सात रेशो पाँच, अगले में पाँच सौ साठ के जी है उसमें भी रेशो दी है थ्री रेशो फाइव। इन दोनों के रेशो में अच्छा मिक्स किया हुआ है तो कितनी रेशो आएगी? कुछ भी नहीं है क्वेश्चन ये।
पहले में देखो इंडिविजुअल पहले निकालना तो वैसे निकाल लो, अलग अलग निकालना तो। अब इसमें देखो 840 केजी था पहले वाले केस में, अब इनकी रेशो कितनी है, सेवन रेशो फाइव, सात रेशो पाँच, मतलब सात यूनिट राइज है तो पाँच यूनिट पल्स है। तो राइज निकालने तो कैसे निकालेंगे, सेवन अपॉन टोटल रेशो, सात और पाँच बारह। और वैसे ही दूसरे केस में क्या है, पल्स, पल्स निकालनी तो कितनी आ जाएगी, eight forty into five by twelve. ये क्या आपका पहली चीज है, ये किसके साथ मिक्स किया है, सेकंड वाले के साथ। अब देखो मिक्स करने का टोटल रेशियो बतानी है तो फिर मैं इधर ही प्लस कर देता हूँ, फिर बाद में काट देंगे जो कट रहा होगा। इसमें देखो 560 है, इसमें रेशो देखो राइज और पल्स की रेशो कितनी है, तीन रेशो पाँच, तो राइज कितना हो गया तीन, टोटल यूनिट आठ। वैसे ही 560 पल्स कितनी होगी फाइव अपॉन एट। बस आपको ये चीज़ सॉल्व करनी है। इस चीज़ को आप जितनी जल्दी सॉल्व करोगे उतनी जल्दी आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ये बिल्कुल ईजी मेथड है। अब देखो सॉल्व कर लेना चाहिए, यहाँ पे बारह से काटना, बारह से काट लो, आपकी अपनी चॉइस है। जीरो जीरो सब में कट रहा है, फिर बारह से भी कटेगा। मेरे को तो लग रहा है कि जीरो तो पहले देखो सब में जीरो है, दोनों में ऊपर नीचे हर जगह जीरो है, इस तरह कट जाती हैं सब में, तो कॉमन ले रहे हो। फिर ना इसको पहली बात अट्ठाईस से भी सारे कट रहे हैं, ट्वेंटी एट से ना, ट्वेंटी एट से मैंने अभी सारे काट दिए, ट्वेंटी एट से मैं सारे काटूंगा, इधर थ्री और इधर टू। वो तो आपकी कैलकुलेशन है, आप चाहे वैसे ही काट लो, बारह को एट्टी फोर से काट दो तब सॉल्व कर लो, आपकी अपनी चॉइस है, आंसर आपका आ जाएगा। तब भी कट जाएगा, बारह से कट रहा है, चलो वैसे काट लो, आपकी अपनी मर्जी है। मेरे को तो अट्ठाईस नंबर आसान लग रहा था, अट्ठाईस से मैंने काटने पर ये अभी एक और नंबर भी दिख रहा है मेरे को, जीरो जीरो सबकी कट गई, फिर अट्ठाईस से नहीं काटना तो बारह के देखो फैक्टर था ना ट्वेल्व, इधर एट से भी कट रहा था तो मैंने बोला चलो इधर से काट देते हैं, तो इधर मैं ट्वेल्व से काटा इसको, एट्टी फोर को, ट्वेल्व सेवन जा, एट को भी इधर से काटो, एट सिक्स जा, एट सेवन जा, बिल्कुल सेम चेंज आ जाएगी। देखो इधर भी काटोगे, ट्वेल्व से काटा, इधर भी सेवन आ गया, इधर भी इधर काटा सेवन आ गया, तो ऊपर देखो कितना आ जाएगा, सेवन इंटू सेवन बचा और सेवन इंटू थ्री, नीचे देखो सेवन इंटू फाइव बचा और सेवन इंटू फाइव। अब देखो फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन और ट्वेंटी वन, ये भी सेवेंटी आ गया और ये भी पैंतीस पैंतीस सत्तर, दोनों सेवेंटी सेवेंटी आ गई, तो रेशो कितनी आ गई वन रेशो वन। ईजी था, और भी ईजी हो गया, पहले जीरो काटनी थी काट दी तो भी ठीक है, पर बारह के मल्टीपल थे, ईजिली कट गया आंसर। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन था इसका, वन रेशो वन आंसर आ गया। तो ये आज भी हमने टेन क्वेश्चन डिस्कस किए। आज के क्वेश्चन थोड़े लिटिल बिट ईजी थे आई थिंक। आपने भी कमेंट सेक्शन में बताना कि कितने आपने ट्राई किए, कितने सही आए। बाकी नेक्स्ट वीडियो कल अपलोड होगी जिसमें हम नेक्स्ट इसका पार्ट डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you.